हेलो दोस्तों, आप सभी का Eduarmy में स्वागत है। तो मैं आपके लिए बारहवीं का जीव विज्ञान का पेपर लेके आ गया हूँ और ये आपका Real Paper है और पूरे पेपर को देखेंगे और पूरे पेपर को समझेंगे। ये सीधे सीधे आपका प्रश्न है और आपके सीधे पेपर में छप के आएगा, ठीक है। अब आप समझ सकते हैं कि ये मेरा पेपर अगर इस टाइम पेपर आया तो कहाँ से आया होगा। तो चलिए देखते हैं Real Paper और कल आपके एग्जाम में यही पेपर आने वाला है। तो पेपर देखिए कितने घंटे का होगा पेपर। पेपर होगा आपका तीन घंटे का। अधिकतम अंक कितना है, सत्तर नंबर का पेपर होगा। और यहाँ पे देखिए सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन। तो क्वेश्चन से पहले समझिए, अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। देखिए दोस्तों, मैं चाहता हूं कि इस वीडियो पर कम से कम चार हज़ार से पाँच हज़ार लाइक आना चाहिए और आप जितना कमेंट कर सकते हैं कमेंट कीजिए। तो दोस्तों चलिए देखते हैं क्वेश्चन। तो पहला जो आपका क्वेश्चन है कि सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो आपका क्या है, पहला क्या है, निम्नलिखित में से द्विलिंगी प्राणी कौन है, आपको बताना है। मैं आपको सीधे सीधे सारे प्रश्न पेपर दिखा रहा हूँ, सीधे से पेपर। दूसरा जो आपका क्वेश्चन है, एक प्रारूपिक आवृतबीजी को भ्रूण कोश होता है, ठीक है। तीसरा जो आपका क्वेश्चन है वो है सर्टोली कोशिकाएं पाई जाती हैं, ठीक है। चौथा जो आपका क्वेश्चन है, डीएनए से एम आरएनए का संश्लेषण कहलाता है, क्या कहलाता है आपको बताना है। ये मैं आपके लिए बस प्रश्न पेपर लेके आया हूँ, अगर आप बोलेंगे तो मैं इसका सोल्यूशन भी आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। तो सोल्यूशन प्रोवाइड करने के लिए आपको क्या करना है, आपको कमेंट करना है और वीडियो को आपको क्या करना है, वीडियो को वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब भी करवाना है। तो अगर आज आपने एक हज़ार से ज़्यादा इस वीडियो पर अगर सब्सक्राइबर आ जाते हैं तो इसका सोल्यूशन मैं अभी जब जैसे ही एक हज़ार सब्सक्राइबर आ जाएंगे मैं आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करवाऊंगा पूरे वीडियो का। तो चलिए देखते हैं पांचवा क्वेश्चन क्या है, मनुष्य में रोगकारक होते हैं, आपको बताना है जीवाणु, विषाणु, प्रोटोजोआ और सभी। तो अगर मैं बोलूँ तो इस पे हो जाएगा आपका सीधे से सभी हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो आपका क्वेश्चन है ये है छः नंबर के डीएनए का द्विकुंडलिक मॉडल प्रतिपादित किया था, किसने किया था आपको बताना होगा। सातवां क्वेश्चन क्या है, बायोगैस को कहा जाता है, बायोगैस किसको कहा जाता है आपको बताना है। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, तो आपको कमेंट में इसका आंसर देना है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो आपका क्या है।
तो दूसरा जो आपका क्वेश्चन है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कर लिखिए। तो पहला है जी एम ओ का पूरा नाम क्या है, डैश है, ठीक है। अगला जो है जिस युग में, में एक्स एक्स गुणसूत्र होते हैं वह डैश शिशु के रूप में विकसित होता है, आपको बताना है। आकारिकी तथा अनुवांशिक रूप से एक समान जीव डैश कहलाते हैं, आपको बताना है। दोस्तों इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, मैं बोल रहा हूँ अगर आपने इसमें एक हज़ार सब्सक्राइबर इस वीडियो पर आ गए तो मैं अभी इसी वक्त आपको जैसे ही एक हज़ार सब्सक्राइबर आ जाएंगे मैं आपका वीडियो सोल्यूशन बना के आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। एक बंदा कम से कम जो वीडियो देख रहा होगा उसको कम से कम दस लोगों के साथ शेयर जरूर करना होगा। और चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला जो क्वेश्चन है कि जी I F T का पूरा नाम डैश है, ठीक है। जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त साइनोबैक्टीरिया डैश है, ठीक है। मलेरिया रोग डैश परजीवी के द्वारा होता है, बताना है आपको। ये बहुत इजी इजी क्वेश्चन है इसमें दिया हुआ है। और कल आपको पूरे रॉक करके आना है, यानी कि कल गर्दा उड़ा के आना है और पूरे के पूरे सत्तर में सत्तर नंबर लाना है, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है एड्स रोग डैश विषाणु के द्वारा होता है, आपको बताना है। अब यहाँ पे तीन नंबर क्या है, आपको मिलान करवाना है, ठीक है। सारा दिया हुआ है तो आप मिलान करवाएंगे। चलिए हम चार नंबर देखते हैं। अब चार नंबर में क्या है, एक वाक्य में उत्तर लिखना है, यानी कि अब जैसे देखो मानव जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है, आपको बताना है क्या कहलाता है, ठीक है। पॉपुलेशन को जो हम काउंट करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, ठीक है, उसके बारे में बताना है। बिना निषेचन के बीज बनाने की प्रक्रिया का, क्या, क्या कहलाती है, दो नंबर क्वेश्चन हो गया। तीसरा जो है, चार का तीसरा जो है, कवक एवं पादपों के मध्य सहजीवी बंध क्या कहलाता है, तो क्या कहलाता है आपको बताना है, ठीक है। चौथा जो है डीएनए एवं पुनर्योजन किस वैज्ञानिक ने बनाया, चौथा हो गया। पांचवा है डीएनए में क्षारक युग्मों का ऐसा अनुक्रम जो दोनों दिशाओं की ओर समान बढ़ता जाता है, आपको बताना है आंसर सीधे सीधे। मैं आपको सीधे क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूँ और आपका काम है आंसर देना। कल छाप के आना क्वेश्चन सारे, ये आपके Real Paper हैं। मानव इंसुलिन कितनी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं में बना से बना होता है, आपको बताना है। जेनेटिक इंजीनियरिंग द्वारा सर्वप्रथम प्राप्त परजीवी मेड़ का नाम लिखिए, भेड़ का नाम लिखिए, ठीक है। आपको ये सारे आंसर देने हैं, ठीक है। मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करवा रहा हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और कल छाप के आइए, पूरा गर्दा कबाड़ के आइए, ठीक है। मेरे शेर मेरे चीते कल एकदम गर्दा कबाड़ के आइए, अब पाँच नंबर जो क्वेश्चन आपका है, निषेचन की परिभाषा दीजिए, यानी कि निषेचन पाँच नंबर आपका है, निषेचन की परिभाषा दीजिए अथवा पुनरुदगम से क्या समझते हैं उसके बारे में बता दीजिए। बहु बहुभ्रूणता को परिभाषित कीजिए। या अगला जो आपका है वो है कि पुष्प के मुख्य भागों को के नाम लिखिए, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, इसके बाद वाले जो क्वेश्चन आपका है उसको देखते हैं। अब चलिए देखते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या है। तो पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन आपका है वो है ड्रग अल्कोहल के कोई तीन प्रमुख कुप्रभाव लिखिए। आपको कुप्रभाव के बारे में लिखना है, ठीक है। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है, इंटरफेरोन को परिभाषित करते हुए इसके दो कार्य लिखिए, ठीक है। अब अगला जो है कि अपूर्ण प्रभाविता के नियम का उदाहरण लिखिए। अगला जो है, अगर ये नहीं लिख सकते तो ये लिखिए, स्वप्रभाविता के नियम को उदाहरण सहित लिखिए। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है वो है सत्रह नंबर, किन्हीं चार घरेलू पदार्थों के उदाहरण, किन्हीं चार घरेलू पदार्थ के उत्पादन में सूक्ष्मजीव की भूमिका का स्पष्ट कीजिए, ठीक है, आपको बताना है, ठीक है। ये क्वेश्चन चार नंबर का क्वेश्चन है सीधे सीधे। और पाँच नंबर का देखिए क्वेश्चन, देखिए सीधे से। और पाँच नंबर का क्वेश्चन है कि जैव प्रौद्योगिकी का संक्षिप्त वर्णन लिखते हुए इसके कृषि क्षेत्र में तीन अनुप्रयोग को लिखिए, ठीक है। अगर आप ये नहीं लिख सकते हैं तो आपके लिए और ऑप्शन है। अगला जो ऑप्शन क्या दिया हुआ है, ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है कि प्लाज्मिड की कोई पाँच विशेषताएं लिखिए। प्लाज्मिड की पाँच विशेषताएं लिखिए। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है वो है उन्नीस नंबर, और ये भी पाँच नंबर का है। इसमें दिया हुआ है कि ना पीसीआर का पूरा नाम लिखते हुए इस प्रक्रिया के विभिन्न चरणों के बारे में निम्नलिखित तथा इसका महत्व सम, समझाइए। या अगर ये नहीं बता सकते हैं तो क्लोनिंग संवाहक का संक्षिप्त अर्थ लिखते हुए इसके तीन अनुप्रयोग को लिखिए। तो ये हो गया आपका, क्या हो गया, ये हो गया आपके, ये आपका किसका हो गया पेपर, ये हो गया आपके, ये आपके हो गए जीव विज्ञान बारहवीं का पेपर हो गया। तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, जितने लोग देख रहे हैं सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।